अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आदाब, कैसे मिजाज? गर्मियाँ ठीक गुजर रही हैं? <laughs> हाँ, गर्मी तो है भाई, क्या करें। और सिर्फ आपको नहीं, सबको बहुत गर्मी लग रही है। गर्मियों में ख़ास तौर पे अपना भी ख्याल रखना है और बाकी सब लोगों का भी ख्याल रखना है। ख्याल रखने से मुझे याद आया, आपको पता है आपा भी एक इतनी अक्लमंद खातून है, वो सब का ख्याल रखती हैं। आप आपा भी को नहीं जानते? ओ चलिए, मैं आपको आपा बी से मिलवाती हूँ। हमारी आज की कहानी भी आपा बी के ही बारे में है और इसके मुसन्निफ़ीन हैं आयशा आरिफ और फ़ातिमा एजाज़ और मुसव्विर हैं फैज़ान अहमद। और आपा बी की कहानी का नाम है मीठा हल। गांव के इस दरख्त पर आपा बी अपने ख़ानदान के साथ रहती थीं। रोज़ की तरह आज भी बहुत मसरूफ़ दिन था। तमाम मक्खियाँ रस जमा करके छत्ते में ला रही थीं और आपा भी उनकी निगरानी कर रही थीं। ज़रा ध्यान से रस डालो मक्खियों, किसी भी हिस्से में कोई कमी नहीं रहनी चाहिए, आपा भी सबको समझा रही थीं। ओहो, इस शहद में तो थोड़ी कड़वाहट है, ये बोतल मार्केट में नहीं जा सकती। जिंदगी यूं ही गुजर रही थी कि एक दिन अचानक छत्ते में ज़लज़ला आ गया। सारी मक्खियां घबरा कर चीखने चिल्लाने लगीं। आपा भी, ये क्या हो रहा है? मक्खियों ने डरते डरते जो बाहर झांका तो देखा कि एक लकड़हारा उनका पेड़ काट रहा था। इस हंगामी सूरत हाल में आपा बी ने ख़ानदान के बड़ों को जमा किया। सब ने कहा, आपने हमें सिखाया है कि हम इंसानों को कभी तकलीफ ना पहुंचाएं, लेकिन देखें अब वो हमारे साथ क्या कर रहे हैं। आपा बी ने सबको इकट्ठा किया और कहने लगी, आप डरे नहीं, मेरे पास इसका एक हल है। आप सब अपना काम जारी रखें, लकड़हारे से मैं बात करूंगी। जब आपा बी ने लकड़हारे से दरख्त काटने की वजह पूछी तो उसने बताया कि वो लकड़ी काटकर बेचना चाहता है ताकि अपने घर वालों के लिए खाना ले सके। आपा भी कहने लगी, लेकिन अगर पेड़ कट गया तो मेरा सारा खानदान तबाह हो जाएगा। फिर आपा बी ने कुछ सोचा और बोली, क्यों ना हम आपको लकड़ी की जगह शहद दे दें, आप इसे बाजार में ले जाकर बेच सकते हैं। लकड़हारा खुश हो गया और हंसते हुए बोला, वाह चालाक बी, तुमने क्या खूब हल निकाला है। और यूं आपा बी ने दोनों घर बचा लिए। है ना आपा भी अक्लमंद खातून, सबका ख्याल रखती हैं। आप रखते हैं?